हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है class 10 term 2 science के सैंपल पेपर के डिस्कशन में। जी हाँ बच्चों, कल हमने डिटेल एनालिसिस नहीं किया था, क्विक एनालिसिस किया था और आज के इस सेशन में हम करने वाले हैं सैंपल पेपर का फुल और डिटेल एनालिसिस। तो अगले कुछ मिनट बने रहिए क्योंकि पूरा सैंपल पेपर हम सॉल्व करेंगे, एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, वहां कंसेप्ट बताऊंगा, आंसर बताऊंगा कि ऐसा आंसर क्यों है इस क्वेश्चन का, है ना। तो ये आपको पता चलेगा बस अगले कुछ मिनट में। तो शुरू करें। सबसे पहले आइए हम सैंपल पेपर का जरा फॉर्मेट देख लेते हैं। तो बच्चों, जो सैंपल पेपर सीबीएसई ने अपलोड किया है अपने वेबसाइट पे साइंस का, वो सब्जेक्टिव है और सब्जेक्टिव को तीन सेक्शन में डिवाइड किया गया है, ठीक है। सेक्शन ए में कितने क्वेश्चन है? सेवन क्वेश्चन। कितने मार्क्स के? दो मार्क्स के, ठीक है। सेक्शन बी में सिक्स क्वेश्चन है, कितने मार्क्स के? थ्री मार्क्स के। और जो सेक्शन सी है उसमें दो केस बेस्ड क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन चार मार्क्स का है। तो सेक्शन सी में दो केस बेस्ड क्वेश्चन और हर केस बेस्ड क्वेश्चन चार मार्क्स का, ठीक है। यानी तीन सेक्शन में बटा हुआ है साइंस का टर्म टू का सैंपल पेपर, जो कि सब्जेक्टिव है, है ना। क्लियर? तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक एक क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे सॉल्व करना और मैं आपको बताऊंगा कि उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। समझ में आया? चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आपका स्वागत है Adda247 class 9 एंड 10। बच्चों, इस वीडियो को जितना अधिक हो सके लाइक और शेयर कीजिए, क्योंकि बच्चों तक ये पहुंचना चाहिए कि सीबीएसई ने सैंपल पेपर अपलोड कर दिया है, उसमें किस टाइप के क्वेश्चन है ये बच्चों को पता रहेगा, तभी तो टर्म टू के बारे में वो अच्छे से तैयारी कर सकेंगे एग्जाम की, है कि नहीं। चलिए, और ये भी पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, केस बेस्ड क्वेश्चन कैसा है, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन कैसा है, है ना। चलो तो बच्चों यहां देखो जरा क्वेश्चन में क्या दिया है। क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन जो सेक्शन ए का दिया है दो मार्क्स का, उसमें यह पूछा है कि यहाँ एक टेबल दिया है, टेबल में एलिमेंट का नाम दे रखा है पी क्यू आर एस, और पहला क्वेश्चन ये पूछा है कि identify which element will form covalent bond with carbon. Carbon के साथ इन चारों एलिमेंट में कौन कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। सबसे पहले जरा यहां देखो, पी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर टू सिक्स, तो ये टू ओ सिक्स किसका होता है, क्या आपको पता है? हाँ, आपको पता है ये ऑक्सीजन का होता है, है कि नहीं? ऑक्सीजन का होता है कि नहीं? टू एट वन ये किसका होता है? ग्यारह इलेक्ट्रॉन किसके पास होते हैं? सोडियम के पास। तो क्यू क्या है? क्यू है सोडियम। क्लियर? दो आठ सात किसके पास होता है? दो आठ सात यानी सत्रह इलेक्ट्रॉन, है ना। तो सत्रह इलेक्ट्रॉन किसके पास होते हैं? सत्रह इलेक्ट्रॉन होते हैं क्लोरीन के पास, तो ये है क्लोरीन।
और दो आठ आठ, तो हीलियम के पास दो, नियॉन के पास दो आठ और आर्गन के पास दो आठ आठ, यानी कि ये जो एस है वो है आर्गन। ठीक है, अब नोबल गैसेस कभी भी वैलेंसी शो करते हैं। नोबल गैस की वैलेंसी क्या होती है? जीरो। क्यों? क्योंकि उनका जो ऑक्टेट है वो पूरी तरीके से इलेक्ट्रॉन से फिल है, उनको बॉन्ड बनाने की जरूरत नहीं होती। तो आर्गन क्या है? आर्गन नोबल गैस है, तो क्या ये बॉन्ड बनाएगा कार्बन के साथ? नहीं बनाएगा। क्यों नहीं बनाएगा? क्योंकि इसके पास पहले से इलेक्ट्रॉन पूरी तरीके से भरे हुए हैं शेल में, है कि नहीं? तो इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, इसलिए इलेक्ट्रॉन ये आर्गन जो है कार्बन के साथ बॉन्ड नहीं बनाएगा। बात करें अगर सोडियम की, तो सोडियम अपना इलेक्ट्रॉन दान देगा, लूज करेगा, तो दो आठ एक, अगर ये एक इलेक्ट्रॉन दे देगा तो सोडियम के पास हो जाएगा दो आठ, और सोडियम अपना ऑक्टेट फिल कर लेगा इस तरीके से। तो सोडियम क्या करता है? सोडियम इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करता है, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग नहीं करता। कोवलेंट बॉन्ड कब बनता है? कोवलेंट बॉन्ड तब बनता है जब इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होता है, जबकि सोडियम इलेक्ट्रॉन को शेयर नहीं करता, इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करता है। यहां आयनिक बॉन्ड बनता है, तो ये भी नहीं होगा। जबकि यहां देखो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को दो और छह, दो इलेक्ट्रॉन और मिल जाए तो इसका ऑक्टेट पूरा हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? तो ये देखो ऑक्सीजन और कार्बन, कार्बन की वैलेंसी है कितनी? चार, ऑक्सीजन की वैलेंसी कितनी होती है? दो। तो इस तरीके से कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर क्या करते हैं? बॉन्ड बना लेते हैं। तो ये देखो है कि नहीं, कार्बन की यहां चार वैलेंसी है, ऑक्सीजन की दो वैलेंसी, कार्बन का भी ऑक्टेट पूरा हो गया, ऑक्सीजन का भी ऑक्टेट पूरा हो गया, तो पी बॉन्ड बनाएगा, इसका मतलब पी कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा, तो आंसर पी है। क्लोरीन, जी हाँ, कार्बन देखो क्लोरीन के साथ, कार्बन की वैलेंसी चार और यहाँ क्लोरीन को देखो दो आठ सात, एक इलेक्ट्रॉन और मिल जाए तो क्लोरीन का काम बन जाए, मतलब क्लोरीन की वैलेंसी कितनी? एक, तो एक कार्बन से चार क्लोरीन जुड़ जाएगा, तो सभी चार क्लोरीन की वैलेंसी कंप्लीट हो जाएगी, मतलब ऑक्टेट पूरा हो जाएगा और कार्बन भी का भी ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तो कार्बन और क्लोरीन के बीच इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो सकती है, मतलब यहां भी बॉन्ड बनेगा। तो आंसर क्या है? आंसर है पी और आर। ये देखो पी और आर आ रहा कि नहीं, रहा कि नहीं? आंसर क्लियर है। ये देखो कार्बन ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना रहा है और कार्बन क्लोरीन के साथ बॉन्ड बना रहा है, कोवलेंट बॉन्ड। यहां भी इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, यहां भी इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, तो आंसर होगा पी और आर। और carbon react with an element in the above table to form several compound, give suitable reason. Reason क्या है? रीजन ये है कि कार्बन होता है टेट्रावेलेंट, कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है? चार, ठीक है।
और ये कार्बन अपनी वैलेंसी को पूरा करने के लिए, मतलब चार वैलेंसी है ना, अपने ऑक्टेट को पूरा करने के लिए, क्योंकि कार्बन के पास होता है दो और चार इलेक्ट्रॉन, के में दो एल में चार, तो अगर चार इलेक्ट्रॉन और मिल जाए कार्बन को तो कार्बन का पूरा हो जाएगा ऑक्टेट, ऑक्सीजन को दो मिल जाए तो ऑक्सीजन का ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तो कार्बन और ऑक्सीजन क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बनाकर क्या होते हैं, कंपाउंड बना लेते हैं। उसी तरह क्लोरीन और कार्बन क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके क्या करते हैं, ये कार्बन टेट्राक्लोराइड बना लेते हैं। ठीक है, तो ये कार्बन की प्रॉपर्टी है, कार्बन टेट्रावेलेंट होता है, इसलिए ये कंपाउंड बन रहे हैं। ठीक है, समझ में आया? तो ये कार्बन के कोवलेंट नेचर से क्वेश्चन पूछा है सैंपल पेपर में, पहला क्वेश्चन समझ में आ गया। तो कोवलेंट बॉन्डिंग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। और मैंने पढ़ा रखा है, यूट्यूब पे वीडियो अवेलेबल है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड का, जाकर देखिए उसको और उसको अच्छे से पढ़िए, ये सब क्वेश्चन हलवा लगने लगेगा। आगे चला जाए, चलिए। अरे ये क्वेश्चन तो मैंने इसका शॉर्ट वीडियो भी डाला है, देखा है क्या आपने कि नहीं? चैनल पर मैंने इसका शॉर्ट वीडियो भी डाला है, अगर नहीं देखा है चलिए मैं आपको सैंपल पेपर का दूसरा क्वेश्चन सॉल्व कराता हूं। क्या पूछा है दूसरे क्वेश्चन में? दूसरे क्वेश्चन में आपको एक पीरियोडिक टेबल का डायग्राम दे रखा है और यहाँ तीन एलिमेंट जेड, वाई और डब्ल्यू दे रखे हैं। पहला क्वेश्चन ये पूछा है कि which element would react together to form covalent compound. Covalent compound किसके बीच में बनता है? कोवलेंट कंपाउंड नॉन मेटल्स के बीच में बनता है। जैसे अभी कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में कोवलेंट कोवलेंट बॉन्ड बना तो कार्बन डाइऑक्साइड एक कोवलेंट कंपाउंड है, तो कार्बन भी नॉन मेटल, ऑक्सीजन भी नॉन मेटल, यानी नॉन मेटल्स क्या बनाते हैं? कोवलेंट कंपाउंड बनाते हैं। और नॉन मेटल्स कहां पाए जाते हैं? नॉन मेटल्स पीरियोडिक टेबल में राइट साइड पाए जाते हैं। और राइट साइड कौन है? वाई और जेड। तो इसका मतलब वाई और जेड आपस में मिलकर क्या करेंगे? कोवलेंट कंपाउंड बनाएंगे। ठीक है, और आयनिक कंपाउंड कब बनता है? जब एक मेटल एक नॉन मेटल आता है। तो मेटल तो इधर होते हैं लेफ्ट साइड और नॉन मेटल होते हैं राइट साइड। ठीक है, क्लियर? तो अगर ऐसा क्वेश्चन पूछता, पूछा जाता कि आयनिक कंपाउंड कौन बनाएगा, तब आप कह सकते हैं कि डब्ल्यू जेड के साथ या डब्ल्यू वाई के साथ, क्योंकि जब मेटल और नॉन मेटल मिलते हैं तो आयनिक कंपाउंड बनता है, लेकिन नॉन मेटल आपस में कंपाउंड बनाते हैं तो वो कोवलेंट कंपाउंड होता है। और नॉन मेटल होते किधर हैं? राइट साइड। तो राइट साइड कौन है? वाई और जेड। तो आंसर क्या होगा? Which element would react together to form covalent compound? Answer is Y और Z would react to would react together to form covalent compound. समझ में आया? क्लियर है? चलो फिर दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, between the two element W and Z, ये W है ये Z है, which will have bigger atomic radius. Atomic radius से एटॉमिक साइज का पता चलता है, है ना। अब एटॉमिक रेडियस जो है या कह लो एटॉमिक साइज है, ये किस तरीके से पीरियोडिक टेबल में बदलता है। तो अगर हम पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट से राइट जा रहे हैं तो एटम का साइज लगातार छोटा होता जाता है, मतलब एटॉमिक रेडियस घटता है। और अगर हम डाउन द ग्रुप जा रहे हैं, पीरियोडिक टेबल में ऊपर से नीचे जा रहे हैं, तो नंबर ऑफ शेल्स बढ़ने के कारण जो साइज है एटम का वो लगातार बढ़ता जाता है, है कि नहीं। तो इसका मतलब जो नीचे पाया जाएगा एलिमेंट वो साइज में बड़ा होगा, उसका एटॉमिक रेडियस ज्यादा बड़ा होगा, और लेफ्ट में जाने पर साइज घटेगा। अब आप ये देखो यहां पूछा क्या है, W और Z, तो Z देखो यहां है और W यहां है, तो नीचे कौन है, नीचे है W, ठीक है, ऊपर कौन है, Z। तो नीचे जाने पर एटम का साइज बढ़ता है ना, तो इसका मतलब एटम का रेडियस भी तो बढ़ेगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो नीचे जाने पर एटम का रेडियस बढ़ेगा, तो किसका एटम का रेडियस ज्यादा होगा, W का, है ना। तो इसका मतलब W ज्यादा बड़ा है, W का एटॉमिक रेडियस Z के कंपैरिजन में ज्यादा है, Z का एटॉमिक रेडियस कम है। क्लियर? तो पहले सेकंड टू ए टू बी दोनों का हमने आंसर देख लिया कि नहीं। तो ये ट्रेंड आपको देख लेना एग्जाम में, पीरियोडिक टेबल में जो ट्रेंड है ना, किस तरीके से मेटेलिक प्रॉपर्टी चेंज होती है, किस तरीके से इलेक्ट्रोनिगेटिविटी चेंज होती है, किस तरीके से वैलेंसी चेंज होती है पीरियोडिक टेबल में, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, पूछा जाता है। चले आगे, क्वेश्चन नंबर सेकंड भी सॉल्व कर लिया, आसान था, अगर हमको ट्रेंड पता है तो हम आंसर आसानी से दे सकते थे, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, trace the path of a male gamete takes to fertilize female gamete after being release from the penis. Male gamete किसको कहते हैं, स्पर्म को। तो एक बार स्पर्म पेनिस से रिलीज हो जाता है, पेनिस किसके शरीर में पाया जाएगा, मेल के शरीर में। तो मेल के शरीर में जब पेनिस से एक बार मेल गैमेट यानी स्पर्म निकल जाता है, तो जब वो फीमेल के फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में एंटर करता है तो उसका पाथ क्या है, वो पाथ क्या है उसका कि उस पाथ से होते हुए वो जाकर फीमेल गैमेट से मिल जा रहा है, फर्टिलाइज कर दे रहा है। तो इसके लिए हमको फीमेल रिप्रोडक्टिव देखना पड़ेगा पार्ट, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो ये जो सामने आप देख रहे हो ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो पेनिस, पेनिस जो है स्पर्म यानी मेल गैमेट को कहां रिलीज करता है, वेजाइना में, फीमेल के वेजाइना में। तो इसका मतलब सबसे पहले स्पर्म कहां आया, वेजाइना में, है कि नहीं। अब ये वेजाइना से होते हुए ये स्पर्म कहां आ जाता है, यूटेरस में। तो नेक्स्ट जो है वो क्या है, यूटेरस।
और फिर यूटेरस से तैरते हुए ये कहां जाता है? फेलोपियन ट्यूब या ओविडक्ट कह लो, जो कहना है वो कह लो, फेलोपियन ट्यूब। और फेलोपियन ट्यूब में इधर ओवरी से क्या आता है? फीमेल गैमेट यानी एग, और वो भी कहां जाता है? फेलोपियन ट्यूब में। तो इधर से स्पर्म आया, उधर से एग आया, और फेलोपियन ट्यूब में क्या हो गया? फर्टिलाइजेशन। तो जो स्पर्म यानी कि मेल गैमेट का जो पाथ है वो ये पाथ है, वेजाइना, वेजाइना से फिर यूटेरस, और यूटेरस से फिर फेलोपियन ट्यूब। ठीक है, समझ में आया? ये रहा हमारा आंसर। और दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है? State the number of set of chromosome present in zygote. तो देखो जाइगोट कैसे बनता है? जब मेल गैमेट है ना, मेल गैमेट यानी स्पर्म, जिसके पास हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। हाफ मतलब कि इंसान में 23 पेयर क्रोमोसोम होते हैं, इंसान के सेल में, ह्यूमंस में 23 पेयर मतलब 46। ठीक है, तो 46 को हम क्या कह सकते हैं? 2n। ठीक है, तो n कितना हुआ? 23। तो n बोलने का मतलब यहां 23 क्रोमोसोम है। ठीक है, मेल गैमेट में 23 क्रोमोसोम और फीमेल गैमेट में भी 23 क्रोमोसोम, 23 यानी n। और जब मेल और फीमेल गैमेट का क्रॉस होता है तो क्या बनता है? तो जायगोट बनता है। तो जायगोट में n और n यानी कितने? 2n chromosome होंगे ना, यानी कि 2 सेट ऑफ क्रोमोसोम। कितने सेट? 2 सेट ऑफ क्रोमोसोम होंगे। वही यहां आंसर लिखा है, देखो हैव 2n chromosome. ठीक है, स्पर्म में n, egg में, एग यानी फीमेल गैमेट में n, और स्पर्म और एग मिलेंगे तो n plus N यानी 2n। 2n मतलब 23 पेयर कह लो या 46 क्रोमोसोम कह लो। ठीक है, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर। आगे चलते हैं, बहुत आसानी से, बहुत ही मतलब ये डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन था। ठीक है, अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो क्वेश्चन आप आसानी से बता सकते हो। ठीक है, चला जाए आगे बच्चों। Question number 4, Rajesh observed a patch of greenish black powdery mass on a stale piece of bread. उसने, राजेश ने ब्रेड पर क्या देखा? एक ब्लैक रंग का पाउडरी मास देखा। वो किस चीज का था, यही पूछा है। Name the organism responsible for this. वो ऑर्गेनिज्म कौन है जिसने इस ब्रेड को क्या कर दिया, ब्लैक बना दिया? क्या बता सकते हैं? जी हाँ, ब्रेड खरीदा होगा आपने दुकान लोग से, तो अक्सर दुकान, दुकानदार क्या करता है, खराब ब्रेड दे देता है, फंगस लगा हुआ ब्रेड दे देता है। तो वो फंगस कौन है? ब्रेड पे लगने वाला फंगस जिसे ब्रेड मोल्ड कहते हैं, राइजोपस कहते हैं। देखा है कि नहीं? ये देखो, दिख रहा है? तो ये फंगस कौन है, ये ऑर्गेनिज्म कौन है जो कि एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन से ग्रो कर गया? तो वो ऑर्गेनिज्म है राइजोपस, जिसे हम ब्रेड मोल्ड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रेड मोल्ड, राइजोपस। ठीक है, आप अगर एनसीईआरटी पढ़ोगे तो एनसीईआरटी में जहां chapter number 8 how do organism reproduce में जहां एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मोड दे रखे ना, binary fission, multiple fission, budding, spore formation, वहां यहां आपको मिलेगा इसकी चर्चा। ठीक है, कि जो राइजोपस है जो कि एक प्रकार का फंगस है, ये स्पोर बनाकर क्या करता है, अपनी पॉपुलेशन को बढ़ाता है। तो राइजोपस का स्पोर अगर ब्रेड पे गिर जाए तो लगातार वो स्प्रेड होता रहता है, फैलता रहता है, स्पोर की संख्या बढ़ती रहती है और इस तरीके से पूरा राइजोपस ब्रेड पे फैल जाता है और ब्रेड को काला बना देता है, ब्रेड को खराब कर देता है। उसी के वजह से ब्रेड जो है वो काली नजर आने लगती है, है ना। अब तो पहला क्वेश्चन तो समझ में आ गया, नेम द ऑर्गेनिज्म, तो ऑर्गेनिज्म का नाम है राइजोपस जिसे ब्रेड मोल्ड भी कहते हैं। दूसरा क्या है question, name its vegetative and reproductive part. तो यहां आप ये छोटे छोटे ये धागे देख रहे हो, है ना, तो ये जो धागे हैं यही वेजिटेटिव पार्ट है। इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम हाइफे कहते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो आप देख रहे हो इन्हें हाइफे कहते हैं, ये वेजिटेटिव पार्ट है। तो पहले क्वेश्चन का मतलब फोर्थ का बी जो है उसमें वेजिटेटिव पार्ट किसे कहेंगे, हाइफे। ये जो हाइफे देख रहे हो, है ना, ये हो गया हाइफे, ये वेजिटेटिव पार्ट है, क्लियर। और अगर पूछा जाए कि रिप्रोडक्टिव पार्ट, तो देखो पूछा है ना, तो रिप्रोडक्टिव पार्ट में ये देखो ये जो हाइफा है, हाइफे है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, इसके ऊपर बॉल लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये है स्पोरेंजिया। क्या है? स्पोरेंजिया है, और ये रिप्रोडक्टिव पार्ट है, यही रिप्रोडक्टिव पार्ट है राइजोपस का। और जब ये स्पोरेंजिया फटता है इसमें से छोटे छोटे स्पोर्स निकलते हैं। क्या निकलते हैं? स्पोर्स, और वही फैल जाते हैं, उसके वजह से जो राइजोपस है उसकी संख्या और बढ़ जाती है। क्लियर? तो हमने फोर्थ एक भी देख लिया, फोर्थ के बी का आंसर भी देख लिया। क्लियर? आगे चला जाए बच्चों, चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है, mustard was growing in two field A and B, while field A produce brown coloured seeds, field B produce yellow coloured seeds. ठीक है, दो खेती वाली जमीन थी जिसको हम ए और बी दे, कह देते हैं। ए में जो मस्टर्ड ग्रो किया गया उसमें ब्राउन कलर के सीड पैदा हुए, और बी फील्ड में जो ग्रो किया गया मस्टर्ड उसमें येलो कलर के सीड पैदा हुए। क्लियर? ठीक है। It was observed that in field A the offspring showed only the parental trait for consecutive generation, whereas in field B majority of the offspring shows a variation in the progeny. मतलब जब ए फील्ड में देखा गया कि पेरेंट से, पेरेंट मस्टर्ड प्लांट से जब उस नए मस्टर्ड प्लांट पैदा हुए, उनसे फिर नए मस्टर्ड प्लांट पैदा हुए, तो उनके करेक्टर एक जैसे थे। ठीक है, तो पेरेंटल ट्रेट, पेरेंटल ट्रेट को शो किया वो मस्टर्ड प्लांट ने जो कहां ग्रो किए गए, ए में, और वो मस्टर्ड प्लांट जो कि बी फील्ड में ग्रो किए गए उनमें वेरिएशन मिला ऑफस्प्रिंग में। मतलब जो करेक्टर पेरेंट में था थोड़ा बहुत उससे हटकर भी करेक्टर देखने को मिला ऑफस्प्रिंग में। तो क्वेश्चन ये पूछा है कि what are the probable reason for this, या तो इसको सॉल्व कीजिए नहीं तो दूसरा सॉल्व कीजिए, और करके लिखा है, और मतलब या तो ये सॉल्व कीजिए या तो ये इसका आंसर बताइए। तो पहले हम इसका आंसर देख लेते हैं, what are the probable reason for this. ठीक है, तो देखो अगर, अगर हम पॉलिनेशन का मेथड देख लें तो अगर प्लांट्स में बात की जाए तो प्लांट्स में जो पॉलिनेशन होता है वो दो प्रकार का होता है, सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन। ठीक है, तो पॉलिनेशन का मतलब क्या होता है? पॉलिनेशन का मतलब होता है पॉलन ग्रेन का स्टेमन से किधर जाना, पिस्टिल की ओर जाना। पॉलन ग्रेन का स्टेमन जो कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, फ्लावर में जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है उसे हम स्टेमन कहते हैं। ठीक है, और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, उसे हम पिस्टिल कहते हैं। तो स्टेमन से पिस्टिल की तरफ पॉलन ग्रेन्स का जो मूवमेंट होता है इसे ही हम पॉलिनेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? पॉलिनेशन। अब पॉलिनेशन दो प्रकार का होता है, एक ही फ्लावर के स्टेमन से उसी फ्लावर के पिस्टिल पर अगर पॉलन ग्रेन ट्रांसफर हो तो वो सेल्फ पॉलिनेशन। ठीक है, और अगर एक फ्लावर के स्टेमन से किसी दूसरे फ्लावर के किस पे, पिस्टिल पर अगर पॉलन का ट्रांसफर हो तो वो क्रॉस पॉलिनेशन। अब आप ये बताओ कि अगर एक ही फ्लावर है तो क्या वैरायटी प्रोड्यूस होगी?
एक ही फ्लावर के में यानी सेल्फ पॉलिनेशन करें तो क्या वेरा, वेराइटी प्रोड्यूस होगी? नहीं प्रोड्यूस होगी। क्यों? क्योंकि दोनों का जो जेनेटिक कॉम्बिनेशन है, जीन जीन्स का जो स्ट्रक्चर है, जीनोटाइप है, वो एक जैसा होगा, है ना। यहां से जो पॉलन निकला और उसी फ्लावर के पिस्टिल पर चला गया तो इस पॉलिनेशन में वैरायटी प्रोड्यूस नहीं होगी। और वैरायटी प्रोड्यूस नहीं होगी इसका मतलब कि वैरायटी कहां प्रोड्यूस नहीं होती? सेल्फ पॉलिनेशन में। सेल्फ पॉलिनेशन में नो वैरायटी, क्लियर? क्योंकि भैया प्लांट का फ्लावर तो बदल ही नहीं रहा। एक प्लांट एक प्लांट में उसी फ्लावर के स्टेमन से उसी फ्लावर के पिस्टल पर पॉलन ग्रेन चला गया, तो वैरायटी कहां से प्रोड्यूस होगी? फ्लावर तो वही है। और इस टाइप के पॉलिनेशन को सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं। तो सेल्फ पॉलिनेशन में वैरायटी प्रोड्यूस नहीं होगी, ठीक है। तो पेरेंट पेरेंट के बाद जो F1 generation है, F1 generation के बाद जो F2 generation है, सब में कैरेक्टर्स क्या होंगे? ट्रेट एक जैसे होंगे, लक्षण कैरेक्टर्स सब एक जैसे होंगे। मतलब अगर ये ब्राउन तो ये भी ब्राउन सीड, ये भी ब्राउन सीड, समझ में आया? तो फील्ड ए में क्या हुआ था देखो, it was observed that in field A the offspring showed only the parental trait. मतलब बच्चों में जो अगली जनरेशन थी उसमें पेरेंट के लक्षण मिले। तो पेरेंट के लक्षण क्या थे? ब्राउन कलर्ड सीड, तो आगे वाली जनरेशन में भी ब्राउन कलर्ड सीड मिला। इसका मतलब कि फील्ड ए में क्या है? फील्ड ए में सेल्फ पॉलिनेशन हुआ है। और फील्ड बी में, फील्ड बी में क्रॉस पॉलिनेशन हुआ है, तभी वहां वेरिएशन डेवलप हुआ है। Majority of the offspring showed a variation, है कि नहीं? देखो वेरिएशन क्यों? क्योंकि फील्ड बी में क्रॉस पॉलिनेशन हुआ, एक फ्लावर से दूसरे प्लांट के किसी दूसरे फ्लावर पर, मतलब प्लांट अलग अलग, एक मस्टर्ड प्लांट दूसरा मस्टर्ड प्लांट, एक मस्टर्ड प्लांट के फ्लावर से पॉलन ग्रेन उड़कर दूसरे प्लांट के फ्लावर के पिस्टल पे चला गया, तो क्रॉस पॉलिनेशन। तो फ्लावर बदल गए, फ्लावर बदल गए मतलब वैरायटी प्रोड्यूस होगी। और इस टाइप के पॉलिनेशन के वजह से अगर वैरायटी प्रोड्यूस होगी तो वो वैरायटी कहां प्रोड्यूस हो रही है? फील्ड बी में। तो इसका मतलब रीजन ये है कि फील्ड ए में सेल्फ पॉलिनेशन हुआ है और फील्ड बी में क्रॉस पॉलिनेशन हुआ है। जहां भी क्रॉस पॉलिनेशन होगा वो पॉलिनेशन में वैरायटी प्रोड्यूस होगी।
ठीक है, क्या होगी, वैरायटी प्रोड्यूस होगी। देख लो यहाँ, यहाँ एक देखो एक स्ट्रक्चर है, देखो क्रॉस फर्टिलाइजेशन किया गया, पर्पल फूल को व्हाइट फ्लावर से, पर्पल फ्लावर को व्हाइट फ्लावर से क्रॉस पॉलिनेशन किया गया, तो देखो एफ टू जनरेशन में तीन तो पेरेंट जैसे हैं, ठीक है, लेकिन एक वैरायटी प्रोड्यूस हुई कि नहीं, यही रीजन है, यही रीजन है। समझ में आया कि नहीं? तो ये ध्यान रखना। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर ये होगा कि फील्ड ए में सेल्फ पॉलिनेशन कराया गया था, इसीलिए कोई वैरायटी प्रोड्यूस नहीं हुई, इसीलिए पेरेंट में जो लक्षण थे वही ऑफस्प्रिंग में थे। लेकिन, लेकिन फील्ड बी में क्रॉस पॉलिनेशन हुआ, इसीलिए नए वेरिएशन प्रोड्यूस हुए, तो पेरेंट के अलावा कुछ और नए कैरेक्टर्स डेवलप हो गए और आगे आने वाली जनरेशन में। तो वही लिखा है, in field B variation is seen to occur because of recombination of gene as cross pollination is taking place. ठीक है, क्वेश्चन नंबर हमने सॉल्व कर लिया, अब आगे चलते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन इसमें फोर्थ का हमने फोर्थ सॉल्व किया है ना, फिफ्थ सॉल्व किया है, फिफ्थ का ये वाला पार्ट सॉल्व किया है, फिफ्थ का ये पार्ट तो सॉल्व करना ही अभी बाकी है। In an asexually reproducing species, if a trait X exists in 5% of population and trait Y exists in 70% of the same population, which of the two trait is likely to have arisen earlier? मतलब कौन सा ट्रेट, कौन सा लक्षण पहले आया? तो आप बताओ, आप साफ साफ ये देखो, साफ साफ दिख रहा है कि मान लो 100 ले लेते हैं, ठीक है, 100 में से 5% में एक ट्रेट है, कौन सा ट्रेट है? ट्रेट एक्स, ठीक है, 5% में ट्रेट एक्स है और बाकी 70% में ट्रेट वाई है। तो 70 5 75, 25%, 25% में कुछ होगा। अब आप ये बताओ कि इनमें से कौन सा ट्रेट पहले आया? तो जो लक्षण कॉमन होते हैं इसका मतलब क्या है कि वो सबसे ज्यादा नंबर में है, और सबसे ज्यादा नंबर में है क्योंकि उनकी पॉपुलेशन, उनकी पॉपुलेशन में संख्या ज्यादा है, वो बहुत पहले से वो करेक्टर क्या हो रहे हैं, इनहेरिट हो रहे हैं। तो जो करेक्टर ज्यादा इनहेरिट होगा, लंबे समय से इनहेरिट होगा, वो पॉपुलेशन में ज्यादा पाया जाएगा ना। तो यहाँ एक्स का परसेंटेज ज्यादा है कि वाई का? वाई का। तो वाई वो ट्रेट है क्योंकि ये परसेंटेज में ज्यादा है, इसका मतलब ये काफी समय से, काफी जनरेशन से ये इनहेरिट हो रहा है अगले जनरेशन में।
तो फिर कौन सा ट्रेट ज्यादा होना चाहिए? आंसर इज वाई। आंसर क्या है? वाई है। तो वही लिखा है, new trait come in the population due to sudden mutation and then are inherited. 70% of the population show trait Y is likely to have been replicating that trait for a longer period. तो एक्स और वाई ट्रेट में कौन सा ट्रेट है जो लंबे समय से इनहेरिट हो रहा है? वो ट्रेट जिसकी परसेंटेज ज्यादा है, जो पॉपुलेशन में ज्यादा पाया जा रहा है लक्षण, वो लंबे समय से इनहेरिट हो रहा है, यानी कि answer is trait Y. Trait Y, ध्यान रखना, ठीक है। हम, हम सब में, हम सब में मान लो 10 लड़के हैं, 10 लड़कों में 9 लड़के क्या हैं? काले हैं, एक लड़का गोरा है। तो मतलब वो काला लक्षण सबसे ज्यादा है ना परसेंटेज में, वो इसलिए है क्योंकि वो लंबे समय से इनहेरिट हुआ जा रहा है। मतलब आज के 100 साल की अगर हम हिस्ट्री निकालें तो वो कैरेक्टर लगातार हर जनरेशन टू जनरेशन इनहेरिट हो रहा है। तो जो कैरेक्टर ज्यादा इनहेरिट होगा उसका पॉपुलेशन में परसेंटेज भी तो ज्यादा होगा, है कि नहीं? अगर हमारे अगल-बगल ज्यादा लंबे लोग हैं, इसका मतलब कि वो कैरेक्टर लंबा होना जो कैरेक्टर है वो सबसे ज्यादा परसेंटेज में मौजूद है, क्योंकि वो लंबे समय से इनहेरिट हो रहा है। ठीक है, समझ में आया? चलो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 6। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 में देखो मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ, अ, करंट से क्वेश्चन पूछा है। बहुत आसान क्वेश्चन है। यहाँ आपको एक मोटर दे रखा है, मोटर में ये मैग्नेट है, मैग्नेट के बीच में कॉइल है। ठीक है, a coil of wire is mounted on an axle between the poles of a horseshoe magnet. Horseshoe magnet के बीच में ये वायर को प्लेस कर दिया गया और वायर को एक्सल से जोड़कर बैटरी से जोड़ दिया गया है। अब क्वेश्चन क्या पूछा है, in the above example coil A B C D, ये ए बी सी डी ये जो कॉइल है, मतलब ये ऐसा कुछ बना, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा ऐसा, ठीक है, ये बन रहा है ना कॉइल। तो ये क्वेश्चन में ये पूछा है कि जो, अ, पहले तो दिया क्या है वो देख लो, coil ABCD is horizontal and the battery is connected as shown. तो ये जो कॉइल है ये हॉरिजॉन्टल है। अब क्वेश्चन ये दिया है कि for this position state the direction of force on the arm AB. तो आर्म एबी पे फोर्स किधर लगेगा? तो फोर्स का डायरेक्शन कैसे दिखाते हैं? फोर्स का डायरेक्शन बताते हैं फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से। जी हाँ, किससे? फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल के लिए जरा आप यहां डायग्राम में देखो, आपको अपने लेफ्ट हैंड का इस्तेमाल करना है। लेफ्ट हैंड में 3 फिंगर्स, थंब, ये वाली फिंगर, मिडल फिंगर, ठीक है, और ये फिंगर। तो आपको अगर मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता है, ये मैग्नेट का डायरेक्शन मत समझना, ये है मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन। तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन हम, मैं यहां लिख देता हूं कौन सा रूल लगा रहा हूं, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल कब लगेगा? तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल तब लगाते हैं जब मैग्नेटिक फील्ड में मैग्नेटिक फील्ड में जब करंट आपका प्रोड्यूस हो रहा है तो उसके वजह से फोर्स किधर लगेगा, है ना। तो हम मैग्ने फोर्स का डायरेक्शन या कह लो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन या करंट का डायरेक्शन निकालना हो तो हम फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगाते हैं। तो लगाओ, ठीक है। अब मैग्नेट में मैग्नेट में जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो किधर से किधर की होती है? नॉर्थ से साउथ पोल की तरफ होती है। मतलब ये मैग्नेटिक फील्ड कुछ इस तरीके से है ना। तो मैग्नेटिक फील्ड की तरफ हमारी कौन सी लेफ्ट हैंड की ये वाली उंगली होनी चाहिए, तो ये मैंने ऐसे कर दी, ठीक है। करंट, करंट का डायरेक्शन कैसा है? करंट का डायरेक्शन ये ऐसा है, यहां ऐसा है, यहां ऐसा है और यहां ऐसा है। तो यहां किस पे पूछा है? आर्म ए बी पर। तो आर्म ए बी तो ये है ना, ये है आर्म ए बी, क्लियर। इस पे करंट का डायरेक्शन ऐसा है, करंट ऐसे जा रही है ना, देखो पॉजिटिव टर्मिनल है तो करंट यहां से निकली, ऐसे गई, ऐसे यहां, तो करंट ऐसे जा रही है, ठीक है। तो ये मुझे ये वाली उंगली किधर रखनी है? करंट के डायरेक्शन में। तो करंट के डायरेक्शन तो ऐसे है, है ना, मुझे थोड़ी दिक्कत होगी लेकिन मैं फिर भी ट्राई कर रहा हूं। तो ये ऐसे, ये देखो, ये ऐसे, और ये हो गया करंट के डायरेक्शन में, ये मैग्नेटिक फील्ड। तो जो अंगूठा है वो क्या देगा? फोर्स। तो अंगूठा मेरा किधर है? नीचे की तरफ। तो इसका मतलब ए बी पर फोर्स किधर लग रहा है? डाउनवर्ड। तो आंसर क्या है? डाउनवर्ड है। कैसे निकाला? फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, ठीक है। करंट ऐसे, करंट ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, तो फोर्स किधर लगेगा? नीचे। क्लियर, समझ में आया? अगर मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, करंट ऐसे होता तो फोर्स अपवर्ड लगता। लेफ्ट हैंड रूल लगा के देख लो। दो चीज पता है, मैग्नेटिक फील्ड पता कैसे चला? मैग्नेटिक फील्ड मैग्नेट का हमेशा नॉर्थ से साउथ की तरफ होता है, तो नॉर्थ से साउथ की तरफ मतलब ऐसे, तो ये वाली उंगली ऐसे डायरेक्शन में रखेंगे। करंट, करंट के डायरेक्शन इस उंगली से पता चलेगा, ये वाली उंगली से। तो इसको मैं किधर रखूं? तो करंट है कैसा? तो एबी में ये जो एबी जो है हिस्सा, उसमें करंट ऐसे है, ये है करंट ऐसे, तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, करंट ऐसे, ठीक है, और दोनों परपेंडिकुलर होने चाहिए, ठीक है, दोनों परपेंडिकुलर, ठीक है, तो फोर्स का डायरेक्शन निकल आएगा। तो मैं ऐसे कर रहा हूं, करंट का डायरेक्शन में ये ऐसे, ठीक है, तो ये अपने आप मैग्नेटिक फील्ड, तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, देखो ये मेरी उंगली मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में, ये वाली उंगली करंट के डायरेक्शन में, तो ये अंगूठा फोर्स, तो ये किधर है, नीचे की तरफ है, तो डाउनवर्ड आ गया फोर्स, ठीक है। तो सिक्स्थ का ए हो गया। सिक्स्थ का B, why does the current in the arm BC not contribute to the turning force on the coil. तो जो करंट बीसी में जो करंट है वो फोर्स क्यों नहीं पैदा कर रहा? अब आप ये बताओ, फोर्स तब लगेगा ना जब मैग्नेटिक फील्ड और करंट के बीच में 90 डिग्री हो, मतलब ये दोनों परपेंडिकुलर हो। लेकिन जरा ध्यान से देखो कि जब आप करंट बीसी को देखते हो, बीसी में जो करंट है वो कैसे, किस डायरेक्शन में, कोई बताएगा? बताओगे बच्चों? तो करंट ए से बी गया, बी से सी गया, मतलब ऐसे गया, और उसी डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड भी है। तो मतलब मैग्नेटिक फील्ड और करंट दोनों सेम डायरेक्शन में है, और जब दोनों सेम डायरेक्शन में है, कौन, मैग्नेटिक फील्ड और करंट, तो फोर्स क्या हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा जीरो। तो अब समझ में आया क्यों नहीं कंट्रीब्यूट कर रहा है वो करंट फोर्स को? वो इसलिए कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ जो करंट है वो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में है। दोनों परपेंडिकुलर होने चाहिए, लेकिन यहाँ दोनों पैरेलल हैं, दोनों के बीच का एंगल 90 नहीं है, 0 डिग्री है। मैग्नेटिक फील्ड भी ऐसे, करंट भी ऐसे, तो दोनों के बीच में 0 डिग्री और 0 डिग्री, तो फोर्स क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का या तो ये करना था, नहीं तो और में लिखा है ये, तो अब इसको देख लेते हैं। A circuit contains a battery, ठीक है, a variable resistor and a solenoid is connected to it. The figure shows below the magnetic field pattern produced by the current in the solenoid. तो ये जो आपको लाइंस दिख रही है ना, ये मैग्नेटिक लाइंस हैं जो कि सोलेनॉइड की वजह से प्रोड्यूस हो रही हैं। तो पहला question, state how the magnetic field pattern indicates the region where the magnetic field is stronger. तो मैग्नेटिक फील्ड कहाँ स्ट्रांग होगी, कहाँ वीक होगी, ये पता किससे चलता है? पता चलता है मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स से। जैसे कि मैं मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स से पता चलती है, ठीक है। जैसे कि मैं अगर आप बताऊं, यहां भी मैग्नेटिक फील्ड दिख रही है आपको, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ये है, ये भी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन है। तो यहां दोनों में अंतर क्या है? दोनों में मैग्नेटिक फील्ड शो हो रहा है, दोनों का डायरेक्शन भी सेम है, लेकिन दोनों में अंतर क्या है? यहां देखो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स क्या है, पास पास है। तो मैग्नेटिक लाइंस पास पास होने के वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है वो ज्यादा होगा, तो यहां स्ट्रेंथ ज्यादा होगा, मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ ज्यादा होगा। और यहां मैग्नेटिक लाइंस के बीच में देखो गैप ज्यादा है, क्या है, गैप ज्यादा है। तो गैप ज्यादा होने के वजह से यहां मैग्नेटिक लाइंस या मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, वीक होगा, मैग्नेटिक फील्ड वीक होगा। तो इसका मतलब कि क्लोजनेस कितनी है, मैग्नेटिक लाइंस कितनी क्लोज कितनी दूर है, उससे पता चलता है मैग्नेटिक फील्ड के स्ट्रेंथ का। तो आप यहां देखो कि सोलेनॉइड के बाहर, ये देखो सोलेनॉइड के बाहर यहां देखो गैप ज्यादा है, यहां और कम, यहां और कम, और यहां देखो यहां गैप बहुत कम है, तो मतलब यहां मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा स्ट्रांग है, और अगर हम यहां देखें तो मैग्नेटिक फील्ड कम स्ट्रांग है। ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न से कैसे पता चलता है मैग्नेटिक फील्ड का? तो ऐसे पता चलता है कि मैग्नेटिक फील्ड जहां क्लोज है मैग्नेटिक लाइंस, वहां मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ ज्यादा होता है, और जहां मैग्नेटिक लाइंस के बीच में गैप अधिक हो, उनकी बीच की दूरी अधिक हो, वहां मैग्नेटिक फील्ड वीक होता है। तो ये हो गया हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया होगा। ठीक है, क्लियर। इसको मैं हटा दूं, हटा देता हूं, हटा देता हूं। सैंपल पेपर हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं बहुत बढ़िया तरीके से समझते हुए। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन का तो आंसर हो गया। देखो अब आप यहां देखो इस डायग्राम में, ये सोलेनॉइड का डायग्राम है। अब आपको क्या लगता है कि देखो जैसे जैसे ये लाइंस आगे बढ़ रही हैं, इनके बीच का जो गैप है क्या वो बढ़ नहीं रहा है? बिल्कुल बढ़ रहा है। यहां गैप कम है और यहां गैप अधिक है, इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड यहां ज्यादा स्ट्रांग होगी, यहां मैग्नेटिक फील्ड कम स्ट्रांग होगी।
तो इसका मतलब relative closeness of field lines, मतलब field line, magnetic field lines कितनी क्लोज कितनी दूर है, उससे मैग्नेटिक फील्ड के स्ट्रेंथ का पता लगता है। यानी यहाँ मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा स्ट्रेंथ वाला होगा, यहाँ कम स्ट्रेंथ होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ मैग्नेटिक लाइंस के बीच की जो दूरी है वो बढ़ गई, और जहाँ दूरियाँ कम हैं वहाँ मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा मजबूत होता है, है ना। देखो लड़का लड़की के बीच में अगर दूरियाँ कम हैं तो प्यार ज्यादा है, प्यार मजबूत है, ठीक उसी तरह। ठीक है, अब आपको क्या लगता है कि ये जो करंट है, करंट ऐसे आया और ऐसे चला गया, तो यहाँ से लाइंस निकल रही हैं और यहाँ एंड हो रही हैं। लेकिन अगर इसी सोलेनॉइड में, इसी सोलेनॉइड में मैं करंट का डायरेक्शन बदल दूँ, करंट ऐसे आए और ऐसे जाए, देखो डायरेक्शन बदल दिया ना करंट का। यहाँ देखो, यहाँ करंट जा रहा था, अब यहाँ से आ रहा है और यहाँ से जा रहा है, तो क्या अब वही डायरेक्शन होगा? नहीं, यहाँ साउथ पोल था तो यहाँ नॉर्थ पोल हो जाएगा, और यहाँ नॉर्थ था तो यहाँ साउथ पोल हो जाएगा। अब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो इधर एंटर कर रही थी अब यहाँ से निकलेंगी, क्योंकि हमेशा नॉर्थ से निकलती हैं और साउथ में एंटर कर जाती हैं, तो कुछ इस तरीके से होगा। ठीक है, समझ में आया? तो what happens to the magnetic field when the current in the circuit is reverse? तो अगर करंट को हम रिवर्स कर देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी बदल जाएगा। ठीक है, पहले यहाँ से निकलकर इधर एंड हो रहा था, तो अब इधर से निकलेगा और इधर एंड होगा। वही लिखा है, the direction of the field will also be reverse, क्योंकि फील्ड का डायरेक्शन करंट के डायरेक्शन पे डिपेंड करता है, है ना। यही तो हमने इस मतलब इस चैप्टर में पढ़ा है, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, कि करंट के डायरेक्शन को बदल देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी बदल जाएगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है? डीडीटी, डीडीटी को अगर स्प्रे करते हैं तो इस ट्रॉफिक लेवल में, इस ट्रॉफिक लेवल में सबसे ज्यादा किसको इफेक्ट करेगा? तो देखो ये केस है बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन का। कोई भी नॉन बायोडिग्रेडेबल टॉक्सिक सब्सटेंस किसी भी ट्रॉफिक लेवल में एंटर कर जाता है तो उसका कंसंट्रेशन सक्सेसिव ट्रॉफिक लेवल में लगातार बढ़ता जाता है, और सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन टॉप जो है ट्रॉफिक लेवल में जो सबसे टॉप पर है उसमें पाया जाएगा, है कि नहीं? तो यहाँ आपको कौन सा फिनोमिना देखने को मिला है? बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन।
ठीक है, क्लियर। और उसके वजह से एक बार डीडीटी एक्वेटिक एनवायरनमेंट पे एंटर कर गया तो ये फिर एंटर करेगा प्लैंकटन में, प्लैंकटन से स्मॉल फिश में, फिर लार्ज फिश में, फिर हॉक में। और सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन कहाँ पाया जाएगा? हॉक में पाया जाएगा, यही लिखा है। The hawk will have the highest level of pesticide. और यहाँ आपको कौन सा फिनोमिना देखने को मिला? बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन। ठीक है, क्लियर। चलो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में दो ऑप्शन थे, या तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो या तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। अब यहाँ क्या पूछा है, यहाँ आपको तीन वर्टिकल एरोज दे रखे हैं ए सी ई, और दो हॉरिजॉन्टल एरोज दे रखे हैं बी और डी। अब आपको ये बताना है कि ए सी ई में कहाँ सबसे ज्यादा एनर्जी ट्रांसफर हो रही है और बी और डी में कहाँ एनर्जी ट्रांसफर हो रही है। तो वही लिखा है, which one of the three verticals and which one of the two horizontal arrows will represent more energy transfer. तो जरा यहां देखो, प्लांट्स पे, प्लांट्स पे जो लाइट पड़ती है, ठीक है, प्लांट्स पे जो लाइट पड़ती है उसका सनलाइट, उसका एक परसेंट ये क्या करते हैं, ये फूड बना लेते हैं और बाकी 99% ये लॉस्ट कर देते हैं। ठीक है, क्या किया, 99% लॉस्ट कर दिया और एक परसेंट क्या किया, गेन किया। और गेन करने के बाद उस एक परसेंट में भी ये 90% क्या कर रहे हैं, आ, बाहर निकाल, मतलब वेस्ट कर देते हैं और केवल 10% ही ट्रांसफर होता है। ठीक है, तो यहां अब आपको देखो कि प्लांट्स को ज्यादा एनर्जी मिलेगी कि नहीं। तो मान लेते हैं प्लांट्स को कितनी मिल गई, दस हजार जूल, है ना। अब दस हजार जूल में से, दस हजार जूल में से फिर हर्बीवोर को कितना ट्रांसफर होगी, केवल टेन परसेंट। तो दस हजार का टेन परसेंट हजार, तो लॉस्ट कितनी हो गई बताओ। अगर हम यहां से स्टार्ट करें इसको देखना बहुत आसान है, बहुत आसान है। एनर्जी का लॉ, इकोसिस्टम का ये क्वेश्चन है, our environment chapter का क्वेश्चन है ये। अगर हम यहां मान लेते हैं कि इसके पास टेन थाउजेंड जूल एनर्जी है, जिसमें से ये टेन परसेंट ट्रांसफर करता है, टेन परसेंट ही ट्रांसफर होगा ना, तो टेन परसेंट कितना ट्रांसफर हुआ, हजार जूल। ठीक है, और वेस्ट कितना हो गया, वेस्ट हो गया आपका नौ हजार। अब हजार में से फिर ट्रांसफर होगा टेन परसेंट, कितना, सौ जूल, और लॉस कितना हो गया, नौ सौ जूल।
ठीक है, और फिर 100 जूल में से आगे कितना ट्रांसफर होगा, 10% यानी 10 जूल, और बाकी 90 जूल ट्रांसफर हो जाएगा। तो यहाँ देखो एक और बी, ए सी और ई, तो ये 9000 जूल, ये 900 जूल, ये 90 जूल, तो ए ज्यादा है ना, ए ज्यादा हुआ कि नहीं, किससे, सी से, सी ज्यादा है किससे, ई से। और अगर बी और डी में देखा जाए तो बी कितना है 1000 जूल और डी कितना है जो अगले लेवल पे ट्रांसफर हो रही है, क्योंकि हर अगले लेवल पे कितना ट्रांसफर होती है 10%, तो ये 10% 1000 जूल के इक्वल है, ये 10% 100 जूल के इक्वल है, तो बी और डी में कौन ज्यादा है, बी ज्यादा है ना 1000 जूल, तो मतलब बी ज्यादा है किससे, डी से। क्लियर, समझ में आ गया? ये देखिए क्लियर कट है ना। तो ये इकोसिस्टम का क्वेश्चन है, मतलब चैप्टर नंबर 15 our environment में जब हम इकोसिस्टम पढ़ते हैं तो ये पढ़ते हैं कि हर ट्रॉफिक लेवल में केवल 10% एनर्जी ही ट्रांसफर होती है अगले ट्रॉफिक लेवल पे, ठीक है। और फ्लो ऑफ एनर्जी हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है, ये भी पढ़ते हैं। चलो सेक्शन बी पर आ गए। सेक्शन बी में question number 8, choose an element from period 3 of modern periodic table that matches the description given below. In each instance, give reason for your choice. तो पीरियड 3 से ऐसा एलिमेंट बताना है जिसका स्ट्रक्चर सिमिलर हो डायमंड के। तो डायमंड के स्ट्रक्चर जैसा, डायमंड का स्ट्रक्चर होता है टेट्राहेड्रल, और पीरियड 3 में ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसका स्ट्रक्चर टेट्राहेड्रल होता है? तो देखो डायमंड बना है कार्बन से, और कार्बन के नीचे पाया जाता है सिलिकॉन, सिलिकॉन का भी स्ट्रक्चर टेट्राहेड्रल होता है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है सिलिकॉन। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है? सिलिकॉन। देखो टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल, सिलिकॉन में भी एक सिलिकॉन चार सिलिकॉन से जुड़ा है, और डायमंड में भी कार्बन एक कार्बन चार कार्बन से जुड़ा है, ठीक है। कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना होता है? 2 4, और इसका क्या होता है? 2 8 4, है ना। देख लो, सिंपल है। तो पहले क्वेश्चन का 8 का ए हो गया। फिर दूसरा क्वेश्चन, पीरियड 3 में वो एलिमेंट जिसकी वैलेंसी लिथियम की जैसी हो। तो एक ग्रुप में पाए जाने वाले एलिमेंट्स की वैलेंसी क्या होती है? एक जैसी होती है। तो पीरियड 3 में वो कौन सा एलिमेंट है जिसकी वैलेंसी लिथियम के जैसी होगी? लिथियम के नीचे वाला एलिमेंट यानी सोडियम की, जो कि तीसरे पीरियड का एलिमेंट है। सोडियम की भी वैलेंसी 1 होती है और लिथियम की भी 1, ठीक है। तो हमारे पास इसका आंसर आ गया, लिथियम की जैसी वैलेंसी पीरियड 3 में किसके पास है? सोडियम के पास है। और पीरियड 3 का वो एलिमेंट जिसकी वैलेंसी ठीक है, वेरिएबल हो और वो ऑक्सीजन फैमिली का मेंबर हो। तो ऑक्सीजन फैमिली में पीरियड थ्री में कौन आता है? तो ऑक्सीजन के नीचे होता है सल्फर, तो ऑक्सीजन पीरियड टू में है, और ऑक्सीजन के नीचे जो सल्फर आता है वो पीरियड थ्री में है। और सल्फर है जो वेरिएबल ऑक्सीजन दिखाता है, जैसे कि जब SO2 बना रहा है तो यहाँ चार वैलेंसी दिखा रहा है, जब SO3 बना रहा है तो यहाँ छह वैलेंसी दिखा रहा है, कौन? सल्फर। तो सल्फर वो होगा एलिमेंट। तो आंसर आ गया हमारे पास कि सल्फर, ठीक है, बी का सोडियम, ए का सिलिकॉन, बी का सोडियम, सी का सल्फर। क्लियर? चलो आगे चलते हैं next. How many isomer are possible for the compound with molecular formula C four H eight? C four H eight, C four H eight के कितने आइसोमर होंगे? तो देखो एक तो ये, ठीक है ना, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, एक ये हो गया। फिर अब यहां डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है, एक दो, ठीक है, एक बार यहां आ जाएगा, ठीक है, और एक बार ऐसे आ जाएगा। तो एक दो तीन चार, कितने आइसोमर हो गए? चार आइसोमर होते हैं सी फोर एच एट के, ठीक है। ये सी फोर एच एट है क्या? ब्यूटीन है। क्लियर? तो इसके आंसर होंगे क्या? चार आइसोमर होते हैं सी फोर एच एट के, चारों मैंने ड्रॉ कर दिए हैं। हाइड्रोजन बस नहीं जोड़ा है, बाकी चार कार्बन, क्योंकि चार कार्बन है ना, चार कार्बन की वजह से मैंने ये चार आइसोमर आपको ड्रॉ करके बता दिया, बस आपको हाइड्रोजन जोड़ना बाकी है, ठीक है। फिर इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाओ ब्रांच चेन का, ठीक है। चलो तो ये देखो ब्रांच चेन, अब इसमें ब्रांच चेन किसे कहोगे? ये तो सीधी चेन है, स्ट्रेट चेन है, ये है ब्रांच चेन, है ना, ये है ना ब्रांच चेन। क्लियर? यहां तीन हाइड्रोजन, यहां तीन हाइड्रोजन, एक दो तीन चार, तो यहां कोई हाइड्रोजन नहीं, यहां तीन हाइड्रोजन। देखो इसी का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, ये कार्बन का दो इलेक्ट्रॉन इस कार्बन के दो इलेक्ट्रॉन से जुड़ा है, ये देखो। फिर ये कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन से जुड़ा है, है कि नहीं? फिर इसका एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन के, इसका एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन से, ठीक है। और फिर अगर यहां देखें तो ये कार्बन का ये एक इलेक्ट्रॉन हो गया, एक इलेक्ट्रॉन यहां हो गया, एक इलेक्ट्रॉन यहां हो गया, ठीक है। तो एक दो तीन चार, अब ये अलग इसके साथ जुड़ा होगा, ये देखो, है ना।
क्लियर? समझ में आ रहा है कि नहीं? समझ में आ रहा है? फिर देखो, फिर इस कार्बन इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर कैसे बनता है भाई? दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है तो एक बॉन्ड बनता है, सिंपल, ठीक है। तो यहां आप ये देख लो कितने बॉन्ड है, जितने बॉन्ड है वहां दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे। क्लियर? एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का, दूसरा इलेक्ट्रॉन या तो दूसरे कार्बन का या तो दूसरे हाइड्रोजन का, बस वही किया है, स्ट्रक्चर बन गया है, ठीक है। देखो इसको ब्रेक करके ऐसे सीखो ना, ब्रेक करके सीखो, ऐसे ब्रेक करके सीखो। एक कार्बन, कार्बन के पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है, कार्बन के पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब इसमें से ये इलेक्ट्रॉन को मैं यहां ना लाकर यहां ला देता हूं, ठीक है, इसको हटा दो, हट गया। अब ये कार्बन इस कार्बन के अपने दो इलेक्ट्रॉन के साथ बॉन्ड बना लिया, ठीक है। अब इसके पास दो थे, दो और बच गए। अब ये दो किसके साथ? हाइड्रोजन के इसके साथ, इस हाइड्रोजन के इसके साथ बना लिया, है कि नहीं? बस वही तो बन रहा है, इसी तरह जोड़ते चलो जाओ, बन जाएगा। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें था, और में एक carbon compound A having melting point 156 kelvin and boiling point 351 kelvin. तो ये याद होना चाहिए कि कार्बन एंड कंपाउंड में दो इंपॉर्टेंट है, इथेनॉल और इथेनोइक एसिड, दोनों से ही क्वेश्चन आ सकता है। तो 156 केल्विन मेल्टिंग पॉइंट और 351 केल्विन बॉइलिंग पॉइंट ये किसका है? इथेनॉल का। इथेनॉल का फॉर्मूला क्या होता है? C two H five O H, जो कि वाटर के साथ हर प्रोपोर्शन में सॉल्युबल होता है। तो उसका क्या बनाना है? आइडेंटिफाई तो कर लिया कि वो इथेनॉल है, उसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर ये होगा, ठीक है। और होमोलोगस सीरीज, तो होमोलोगस सीरीज मतलब इसके पहले और इसके बाद में, तो इसके पहले क्या होगा? C S three O H methanol, और इसके बाद क्या होगा? C S three, C S two, C S two O H, ठीक है, यानी C three S seven O H यानी प्रोपेनॉल। एक एक कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन बढ़ाते जाए। तो ये देखकर होमोलोगस सीरीज पूछ लिया, पहला और बाद वाला, तो हमने निकाल लिया, ठीक है। और ये रहा इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर।
इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में कुछ नहीं करना है, आपको ये देखना है कि कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बैलेंस, चार, हाइड्रोजन के पास एक, तो वो इलेक्ट्रॉन बनाकर उसकी शेयरिंग दिखा दो, ठीक है। जैसे कार्बन ऑक्सीजन का ये इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के इस इलेक्ट्रॉन से शेयरिंग कर रहा है, ठीक है, उसी तरह ऑक्सीजन का ये इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन कार्बन के एक इलेक्ट्रॉन से यहाँ शेयरिंग कर रहा है। तो इस तरीके से जो स्ट्रक्चर बनता है उसे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर कहते हैं, ठीक है। जैसे आपको मीथेन का बनाना होगा तो कैसे बनाओगे, मीथेन मतलब सी एच फोर, तो कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन और मीथेन में चार हाइड्रोजन होता है और हर हाइड्रोजन के पास एक एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब ये ये लेकर बैलेंस हो गया, ये लेकर स्टेबल हो गया, ये इसको लेकर शेयरिंग लेकर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, तो हाइड्रोजन के पास उसका शेल भर गया और फिर ये लेकर कार्बन के पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, तो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई, कार्बन हाइड्रोजन दोनों बैलेंस हो गए, ठीक है। चलो फिर यहाँ नेक्स्ट क्या लिखा है, two pea plants, one with round yellow seed and another with wrinkled green seed को प्रोड्यूस किया जाता है एफ वन प्रोजेनी में, और दे हैव राउंड और येलो, यानी ये सीड प्रोड्यूस होते हैं एफ वन जनरेशन में। और जब उन्हीं एफ वन जनरेशन को सेल्फ पॉलिनेटेड कहते हैं तो पॉलिनेशन करते हैं तो new combination of character is expected in F two progeny. यानी ये कौन सा क्वेश्चन है, मेंडल का जो दो करेक्टर्स को लेकर जो क्रॉस किया गया था ये उसका क्वेश्चन है। तो यहाँ भी दो करेक्टर लिए गए, सीड राउंड और रिंकल्ड, और जो सीड का कलर है वो येलो और ग्रीन। तो हमको दो कैरेक्टर वाला रिजल्ट पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये देखो राउंड और ग्रीन, तो राउंड और ग्रीन की पहचान क्या है, राउंड क्योंकि डोमिनेंट कैरेक्टर है तो वो कैपिटल आर कैपिटल आर होगा, ग्रीन रिसेसिव कैरेक्टर है तो वो स्मॉल वाई स्मॉल वाई होगा, wrinkled small R small R क्योंकि रिसेसिव है, और येलो डोमिनेंट है तो वो कैपिटल वाई कैपिटल वाई। तो जो एफ वन में मिला वो क्या मिला, यही मिला ना। तो डोमिनेंट की चलेगी तो आर मतलब राउंड और कैपिटल वाई मतलब येलो। और एफ टू जनरेशन में जो उसको क्रॉस किया गया तो ये नाइन थ्री थ्री वन के रेशियो में मिले। अब हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा है कि जो न्यू कॉम्बिनेशन है, न्यू कॉम्बिनेशन मतलब राउंड येलो और रिंकल्ड ग्रीन के अलावा वो कितने रेशियो में। तो जरा यहां ध्यान देखो, राउंड येलो, देखो राउंड येलो और रिंकल्ड ग्रीन के अलावा जो कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस हुआ है वो कितना है, तो ये टोटल 16 में से ये तीन और ये तीन, यही तो है ना। तो टोटल 16 में से तीन है तो तीन बटे सोलह, ठीक है। और कितने कॉम्बिनेशन, कितने टोटल प्लांट्स लिए गए हैं, 160 सीड्स लिए गए हैं। तो अगर हम इसको 160 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा टेन, तो ये हो जाएगा थर्टी। तो जो न्यू कॉम्बिनेशन है ये, ये कितना हुआ, ये थर्टी प्रोड्यूस होगा। देखो थ्री रेशियो है, सोलह में से नौ इस टाइप के मिले, तीन इस टाइप के मिले, तीन इस टाइप के मिले, तो ये न्यू कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस हुआ। और पहला, पहला और चौथा वाला तो एकदम राउंड और ग्रीन, राउंड ग्रीन, ठीक है, क्लियर। और रिंकल्ड और येलो, तो यहां रिंकल्ड और येलो है, है कि नहीं? तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो। ये रिजल्ट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यहां देखो ध्यान देना, यहां रिंकल्ड ग्रीन है, ठीक है। तो क्रॉस किसका कराया गया है, क्रॉस ऐसे कराया गया है, capital R capital Y into small R small Y. तो एफ वन में क्या बना, ये बना, ठीक है। और जब इसका क्रॉस कराया गया तो जो ये नाइन थ्री थ्री वन रेशियो मिला, उसमें जो न्यू कॉम्बिनेशन क्या मिलेंगे, न्यू कॉम्बिनेशन मिलेंगे क्या, राउंड और ग्रीन और रिंकल्ड और येलो, यही मिलेगा ना न्यू कॉम्बिनेशन। और उसका रेशियो थ्री ओ थ्री होगा। तो आउट ऑफ सिक्सटीन अगर थ्री है तो वन सिक्सटी में कितने होंगे, तीस तीस। ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है, क्लियर, समझ में आ गया। ये आपका एफ टू वाला रेशियो से निकलेगा क्वेश्चन, ये रेशियो याद रखना नाइन थ्री थ्री वन, ठीक है। चलो अब देखो next eleventh number question. Eleventh question में क्या लिखा है, it would cost a man साढ़े तीन रुपए, मतलब three point five rupees to buy one kilowatt hour of electrical energy. अरे क्वेश्चन बहुत आसान है, बिजली बिल निकालने को बोला है, है ना। How much, calculate how much it would cost to buy the same amount of energy from the main electricity board. तो हमको ये पता होना चाहिए कि बिजली बिल हम यूनिट के हिसाब से देते हैं, तो एक यूनिट मतलब होता है एक किलोवाट आवर। तो कितने किलोवाट आवर पावर है, दो किलोवाट। कितने घंटे चलाया गया, तीन घंटे। तो कितने किलोवाट हुआ, छह किलोवाट आवर। छह किलोवाट आवर मतलब छह यूनिट। एक यूनिट का दाम साढ़े तीन रुपए, तो छह यूनिट का दाम थ्री पॉइंट फाइव, मल्टीप्लाई कर देंगे छह से तो ये आ जाएगा इक्कीस रुपए। एक यूनिट का दाम साढ़े तीन रुपए, तो छह यूनिट का दाम इक्कीस, इक्कीस रुपए आएगा। ये आ गया हमारा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इलेवेंथ का ए हो गया। इलेवेंथ का B, student boils water in an electric kettle for twenty minutes, बीस मिनट तक पानी गर्म करता है। Using the same main supply, जो इलेक्ट्रिसिटी को सप्लाई ले रहा है उसी सप्लाई से he wants to reduce the boiling time of water, ठीक है। तो टू do सो मतलब वो टाइम कम लेना चाहता है कि जल्दी पानी गर्म हो जाए। तो ऐसा करने के लिए ही should increase और decrease the length of heating element. क्या करना चाहेगा, तो देखो रेट ऑफ हीट सप्लाई क्या होता है? हाँ, rate of heat supply, main supply जो है, रेट ऑफ हीट सप्लाई वो तो पावर होता है, है ना। और पावर का फॉर्मूला होता है क्या? पावर का फॉर्मूला होता है I R. और आई को मैं क्या लिख सकता हूं? We by are. क्या हो सकता हूं? आई, सॉरी, पावर का फॉर्मूला होता है वी आई, ठीक है। तो वी को मैं क्या लिख सकता हूं, या आई को मैं क्या लिख सकता हूं? आई को लिख सकता हूं we by are. तो ये फॉर्मूला हो जाएगा वी स्क्वायर बाई आर। अब मैं वोल्टेज चेंज नहीं कर रहा, वोल्टेज तो चेंज नहीं कर रहा, क्योंकि क्या लिखा है, using the same main supply. तो जो सप्लाई का वोल्टेज है वो तो घरों में फिक्स रहता है 220, तो वो नहीं चेंज हो रहा, तब वोल्टेज नहीं चेंज कर रहा। तो अगर पावर को चेंज करना है तो मुझे क्या चेंज करना होगा? आर। और आर जो होता है वो आपका फॉर्मूला पता है हमको, रेजिस्टेंस। तो यहां से R is directly proportional to L, ठीक है। तो अगर हमको ज्यादा पावर चाहिए तो रेजिस्टेंस कम करना पड़ेगा, और रेजिस्टेंस कम करने के लिए लेंथ भी कम करना पड़ेगा। तो हमारा आंसर क्या है? To reduce the boiling time using the same main supply, the rate of heat production should be large. और इसके लिए हमको रेजिस्टेंस कम करना पड़ेगा, जिसके लिए हमको लेंथ भी कम करना पड़ेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस लेंथ पे डिपेंड करती है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है कि जो वायर की लेंथ है वो घटानी पड़ेगी। लेंथ घटाएंगे तो इस फॉर्मूले के हिसाब से रेजिस्टेंस घट जाएगा, और इस फॉर्मूले के हिसाब से अगर रेजिस्टेंस घट जाएगा तो पावर बढ़ जाएगी, और पावर बढ़ जाएगी तो जल्दी ही वो पानी गर्म हो जाएगा। क्लियर? चलो next question number 12। Question number 12 में क्या सॉल्व करना है हमको? इस रेजिस्टेंस का वैल्यू बताना है। तो पहले हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल ले। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैसे निकलेगा? V by I, है ना। V कितना है? V 30 वोल्ट, और I कितना है? 2 एम्पियर। तो यहां से R इक्विवेलेंट कितना आया? 15 ओम, है ना। अब R 15 ओम है, R इक्विवेलेंट मतलब इस टोटल का रेजिस्टेंस 15 है। ये 6 और ये 6 मिलके 12 हो गए, तो जरूर इतने की वैल्यू क्या होगी? 3 होगी, तभी तो ये 6 और ये 3 और ये 6 सीरीज में हो जाएंगे, तो 6 6 12 3 15 होगा, है ना। तो 6 प्लस 6 प्लस इस पूरे का कुछ ना कुछ वैल्यू होना निकालना है, तो उसको मैं मान लेता हूं x, ये 15 के बराबर होगा, क्योंकि ये, ये 3 और ये सीरीज में होंगे, तो यहां से x आ गया कितना? x क्या है? x इस पूरे ये जो 3 तार हैं इनका मिलाकर रेजिस्टेंस, तो x क्या आ गया? 3 ओम।
ठीक है, एक्स आ गया थ्री ओम, तो इसका मतलब ये तीनों मिलाकर थ्री ओम है और ये तीनों पैरेलल में है, तो मतलब इन तीनों का मिलाकर जो इक्विवेलेंट है वो है थ्री। तो one by three equal to one by ten plus one by five plus one by R one, है ना। यहां से सॉल्व करोगे तो one by three equal to ये हो जाएगा ten, one plus two plus one by R one, ये हो जाएगा three by ten plus one by R one, तो वन अपॉन आर वन हो जाएगा आपका यहां से one by three minus three by ten, ये हो जाएगा थर्टी, ये हो जाएगा टेन, ये थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन, वन बाई थर्टी। तो आर वन कितना आ गया, आर वन आ गया थर्टी ओम आ गया, ठीक है। आर वन कितना आ गया, थर्टी ओम आ गया आंसर, ठीक है। तो आर वन अगर थर्टी ओम होगा तो ये ये तीनों पैरेलल में आ जाएंगे तीन, और तीन आकर तो ये हो जाएगा पंद्रह। देखो आंसर निकाला ना हमने, बहुत आसान है, बहुत आसान। चलो आगे चलते हैं। Given calculate the total resistance of the circuit and find the total current. बहुत आसान है। टोटल रेजिस्टेंस निकालने के लिए पहले ये देखो कौन सीरीज कौन पैरेलल में है। तो मुझे ये दिख रहा है कि ये दोनों सीरीज में है, तो छह और चार का क्या हो जाएगा दस, है ना, और ये दस, छह चार दस, और ये दस इस इस दस के साथ पैरेलल में, तो ये हो जाएगा पांच, और ये जो पांच है ये इसके साथ हो जाएगा सीरीज में, तो सात पांच बारह, तो आर इक्विवेलेंट कितना आ गया या टोटल रेजिस्टेंस आ गया बारह ओम। अब हम करंट निकालना है तो V by are, V है चौबीस वोल्ट, बारह से डिवाइड कर दिया रेजिस्टेंस से, तो ये आ गया हमारा टू एम्पियर, आ गया आंसर। ठीक है, क्लियर, आसान है। Next question number thirteen, Gas A found in the upper layer of atmosphere is a deadly poison but is essential for all living beings. The amount of this gas started declining sharply in the 1980. कौन सी गैस है जो इंसानों के लिए धरती पर तो खतरनाक है लेकिन एटमॉस्फेयर के ऊपर वो हमको प्रोटेक्ट कर रही है? ओजोन। ओजोन, जी हाँ, ओजोन वो गैस है जो हमको प्रोटेक्ट करती है। ये बनती कैसे है? जब सनलाइट ऑक्सीजन पे पड़ती है, मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन पे, तो सनलाइट में जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है वो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन को स्प्लिट कर देते हैं ऑक्सीजन के एटम में, और ऑक्सीजन का एटम फिर ऑक्सीजन से कंबाइन होकर क्या बना लेता है? ओजोन। और यही ओजोन की लेयर हमको धरती को, धरती पर जो जानवर इंसान है उनको, प्लांट्स को अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से प्रोटेक्ट कर रही है जो सनलाइट में होते हैं। ठीक है, और इसी का जो लेवल है वो घटने लगा था क्योंकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन हम गैस का इस्तेमाल कर रहे थे फ्रिज में, फिर आप कह लो फायर एक्सटिंग्विशर में, जिसके वजह से इस ओजोन लेयर का डिप्लीशन हो रहा था। ठीक है, जो कि खतरनाक साबित हो रहा था। ठीक है, समझ में आया? इजी क्वेश्चन है।
Section C case based, section C case based है बच्चों, है ना। देखो क्या पूछा है कि Sahil performed an experiment to study the inheritance pattern of gene. He crossed tall pea plant with short pea plant and obtained all T plant in F1 generation. तो देखो बहुत आसान है, टॉल पी प्लांट को अगर हम शॉर्ट पी प्लांट से क्रॉस कराएं तो F1 generation में क्या मिलेगा बताओ? F1 generation में यही तो मिलेगा, है कि नहीं? यही मिलेगा ना F1 generation में। जी हाँ। तो what will be the set of gene present in F1 generation? T T, ये सेट ऑफ जीन होगा। Give reason why only tall plants are observed in F1 gene, F1 progeny. तो F1 progeny में टॉल ही प्लांट क्यों मिलेंगे? क्योंकि टी आपका डोमिनेंट ट्रेट है और जो स्मॉल टी है वो आपका रेसेसिव है। तो जब डोमिनेंट और रेसेसिव आते हैं तो किसकी चलती है? डोमिनेंट की। तो यहां चलेगी किसकी? कैपिटल टी की, जिसके वजह से सारे प्लांट्स टॉल होंगे। लेकिन जब हम F2 में करेंगे, F2 generation देखेंगे, तो F2 generation में ये हमको मिलेगा, इसमें से ये तीन प्लांट क्या होंगे? टॉल, और ये प्लांट क्या होगा? शॉर्ट। मीडियम प्लांट कोई नहीं होगा। तो हर चार में से टॉल होंगे और चार में एक होगा वो शॉर्ट होगा, मीडियम कोई नहीं होगा। ठीक है, तो यहां क्या लिखा है, when F1 plants were self pollinated, a total of 800 plants were produced. How many of these would be tall, medium और short? तो देखो मीडियम तो कोई नहीं होंगे, टॉल कितने थे? चार में तीन थे, तो 800 में कितने होंगे? 800 में कितने होंगे? तो 800 में होंगे, ये हो जाएंगे तीन दूनी छह सौ, छह सौ हो जाएंगे, 600 टॉल और एक बटे चार, तो ये हो जाएगा आपका 200, 200 शॉर्ट। और मीडियम कितने हो जाएंगे? मीडियम हो जाएंगे जीरो। ये रहा आंसर, है ना, ए बी सी का आंसर आ गया। अगर सी में ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व करते हो, ये क्वेश्चन सॉल्व करते हो कि when F1 plants were cross pollinated with, with plants having TT genes, a total of 800 plants were produced, how many of these would be tall, medium and short. इसका मतलब ये है कि देखो अगर सेल्फ पॉलिनेशन कर, करें तो इसका मतलब टी का ठीक उसी जैसे के साथ पॉलिनेशन होगा, मतलब, मतलब अगर सेल्फ पॉलिनेशन करें तो टी टी का इसी हूबहू वैसे ही के साथ पॉलिनेशन होगा, मतलब, अ, फर्टिला-, फर्टिलाइजेशन होगा, तो ये रिजल्ट मिलेगा। लेकिन जब क्रॉस पॉलिनेशन कराया गया तो एक दूसरा कॉम्बिनेशन लिया गया, तो एफ वन में जो था टी टी था, लेकिन जब इसका क्रॉस पॉलिनेशन कराया गया स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ, देखो यहाँ क्रॉस पॉलिनेशन है, तो यहाँ किसके साथ कराया गया, स्मॉल टी स्मॉल टी से, तो क्या आपको वही रिजल्ट मिलेगा? नहीं, 50% आपको मिलेंगे टॉल और 50% मिलेंगे आपको 50% टॉल 50% शॉर्ट। ठीक है, ये दूसरा केस है। क्लियर? तो अब क्वेश्चन क्या पूछा था, तो अगर टोटल ऑफ 800 प्लांट्स को सेल्फ, अ, क्रॉस पॉलिनेट कराया गया, ठीक है, मतलब जो ये वाला प्लांट है उसको फिर हम इससे क्रॉस करा रहे हैं, क्रॉस पॉलिनेशन। और पहले वाले केस में क्योंकि सेल्फ पॉलिनेशन था, वो मैंने पढ़ाया था, सेल्फ पॉलिनेशन मतलब एक जैसा, तो एक जैसा मतलब कि जब टी स्मॉल टी को कैपिटल टी स्मॉल टी मतलब हूबहू से कराएँगे तो ये रिजल्ट मिलेगा, लेकिन जब क्रॉस पॉलिनेशन कराएँगे तो ये रिजल्ट मिलेगा। तो 800 में से 400 टॉल होंगे और 400 शॉर्ट होंगे, और मीडियम यहाँ भी क्या होगा, मीडियम यहाँ भी जीरो होगा। ये है रिजल्ट, ये है रिजल्ट। ठीक है, देख लो, 400 टॉल 400 शॉर्ट और मीडियम क्या है, जीरो। ठीक है, तो वहाँ इसका मतलब ये केस है, क्रॉस पॉलिनेशन में ये केस है इसके साथ। ठीक है, तो ये इसका फिनोटाइप क्या होगा, टॉल होंगे क्योंकि, अ, डोमिनेंट की चलेगी, और यहाँ सभी रिसेसिव हैं तो ये शॉर्ट होंगे। तो 4 में 2 टॉल हैं 2 शॉर्ट है, मतलब 50%। तो अगर 800 होंगे तो 800 में से 400 टॉल 400 शॉर्ट और मीडियम है 0। रेशियो पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो पहले वाले केस में ये वाला रेशियो चलेगा क्योंकि वहाँ सेल्फ पॉलिनेशन कराया गया इस वाली जनरेशन का, मतलब इस वाले के जैसा ही एक और प्लांट लेकर जब क्रॉस कराया गया तो ये रिजल्ट मिला। तो मीडियम तो एक भी नहीं थे, ठीक है, और थ्री इज टू वन का रेशियो मिला तो 800 में से जो थ्री बाई फोर मतलब 600 टॉल होंगे और 200 शॉर्ट होंगे। ठीक है, तो ये रहा सैंपल पेपर का हमारा डिस्कशन, है ना। और आखिरी क्वेश्चन पे आ चुके हैं। देखो आखिरी क्वेश्चन में क्या लिखा है, आखिरी क्वेश्चन में लिखा है कि Ansari sir was demonstrating an experiment in his class with the setup as shown in the figure below. जहाँ एक स्प्रिंग है, स्प्रिंग से मैग्नेट जोड़कर इसको कॉइल के अंदर छोड़ दिया गया। अब ये स्प्रिंग ऊपर नीचे होगी तो मैग्नेट भी ऊपर नीचे होगा, तो आपको यहाँ गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन दिखेगा।
क्यों दिखेगा डिफ्लेक्शन? जब ये स्प्रिंग नीचे जा रही है तो मान लेते हैं कि ये गैल्वेनोमीटर में नीडल राइट तरफ घुमा, तो अगर स्प्रिंग ऊपर जाएगा तो ये नीडल लेफ्ट तरफ घूमेगी, इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होगा। इसलिए कि बच्चों ये जो मैग्नेट है ये क्या प्रोड्यूस कर रहा है? मैग्नेटिक फील्ड, और ये मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है। जैसे जैसे मैग्नेट इस कॉइल के करीब आ रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रहा है, और जैसे जैसे ये मैग्नेट ऊपर जा रहा है, क्योंकि स्प्रिंग है ना, कभी नीचे कभी ऊपर, तो जब ये ऊपर जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दूर दूर हो जाएंगी, तो मैग्नेटिक फील्ड कमजोर हो जाएगा। और मैग्नेटिक फील्ड जब चेंज होगा तो जाहिर सी बात है इस कॉइल में क्या इंड्यूस्ड होगा, तो मैग्नेटिक फील्ड जो कि चेंज हो रही है, changing magnetic field will induce current, किसमें? इस कॉइल में, और उस करंट का पता इस गैल्वेनोमीटर से लगेगा, और उस करंट का डायरेक्शन बदलेगा क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी बदल रहा है। ठीक है, तो यहां पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? What is the principle which Ansari sir is trying to demonstrate? वो है law of induction. Law of induction, कौन सा इंडक्शन? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। और जो कि ये कहता है कि जब भी मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो या मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो तो वो कॉइल में या किसी तार में इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होता है। ठीक है, क्लियर। फिर यहां क्या पूछा है? What will be observed when the magnet start oscillating through the coil? Explain the reason behind the observation. तो वो रीजन मैंने बता दिया कि जब भी, अ, स्प्रिंग ऊपर नीचे ऑस्किलेट करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा, जिसके वजह से जो करंट है वो जनरेट होगा, और करंट का डायरेक्शन हमेशा क्या होगा? चेंज होगा। ठीक है, और अगर तीसरा क्वेश्चन पूछा जाए कि consider the situation where the is there any difference in the observation in the galvanometer when the magnet swings in and out then out of the stationary coil? तो इसका मतलब अगर स्प्रिंग नीचे और ऊपर होता है तो गैल्वेनोमीटर के में कुछ आपको अंतर दिखेगा। अंतर ये दिखेगा कि गैल्वेनोमीटर की रीडिंग अगर मान लो स्प्रिंग के नीचे जाने की वजह से गैल्वेनोमीटर की रीडिंग राइट डायरेक्शन में है, तो स्प्रिंग के ऊपर जाने से इस गैल्वेनोमीटर की रीडिंग लेफ्ट डायरेक्शन में होगी, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड चेंज होने की वजह से करंट का डायरेक्शन क्या होगा, करंट उत्पन्न होगा, और जो, अ, करंट प्रोड्यूस हो रहा है उसका डायरेक्शन भी चेंज होगा, है कि नहीं? तो इसलिए ये आपका रहा 15 क्वेश्चन का आंसर, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से क्वेश्चन पूछा है। ठीक है, समझ में आया? हाँ, तो इस तरीके से बच्चों हमने इस साइंस के सैंपल पेपर का डिस्कशन किया जो कि टर्म 2 का था। ठीक है, इसी तरह Adda247 class 9 एंड 10 के साथ जुड़ते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much.